मेरे पास तो पैसा था इसलिए मैं हिट एंड ट्राई कर पाया डिजिटल मार्केटिंग के अंदर, पर अगर किसी के पास पैसा ना हो तो वो किस तरीके से कर सकता है। सिंपल सी बात, मैंने अपने घर वालों से एक रुपया नहीं लिया अपने डिजिटल मार्केटिंग के business के लिए आज तक, ठीक है। खुद से कमाया जो भी किया, और वो मैं उस जमाने से कर रहा हूँ जिस जमाने में पैसे की वैल्यू, मतलब पैसा कमाना बहुत मुश्किल था। आज के टाइम पे यूट्यूब शूट्यूब बहुत कुछ आ गया, वहाँ से आप साइड इनकम तो बना ही लेते हो। उस जमाने में नहीं मिलता था, उस जमाने में बहुत मेहनत करनी पड़ती थी। खासकर हमारी जो इंडियन कम्युनिटी है उसके इंटरनेशनल क्लाइंट्स पकड़ने बहुत ज़्यादा मुश्किल हुआ करते थे। आज तो इंडिया को सब अप्रिशिएट करने लग गए भाई यहाँ पे अच्छा बंदा मिलता है। उस जमाने में नाम खराब था कॉल सेंटर वालों के चक्कर में, बहुत ज़्यादा बुरा हाल। तो उस टाइम पे भी मैंने कमाया। ये सिंपल सी बात यार, ये तो रोने वाली बात है कि हमारे हिट एंड, मेरे पास पैसा नहीं है इसलिए मैं काम नहीं कर पा रहा, इसलिए मेरे पास स्किल नहीं आ पा रहा। तो ये गलत चीज़ है, जिसने भी क्वेश्चन पूछा है, नाम नहीं लेना चाहूँगा, पर मैं आपको अपनी जर्नी समझाना चाहूँगा। देखिए सिंपल सी बात, हिट एंड ट्राई करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आप इससे कंज्यूमर को समझ पाते हो ढंग से। अगर आप हिट एंड ट्राई नहीं करोगे तो आप अच्छे मार्केटर नहीं बन पाओगे। हर एक ऑडियंस को समझने के लिए आपको हिट एंड ट्राई करना पड़ता है। मैं अपनी यूट्यूब की बात करके चलता हूँ। मैंने यूट्यूब पे जब वीडियोस डालनी शुरू करी, मैंने अलग अलग टाइप का कंटेंट डाला। यहाँ पे मेरे पैसे नहीं लग रहे थे ना, फ्री था ना ये सारा का सारा। आज आज Sahil Khanna की बात करके चलते हैं, यहाँ पे आप अलग अलग टाइप का कंटेंट देखते हो, अलग अलग टाइप के थंबनेल्स देखते हो। कईयों में हम टैग्स डालते हैं, कईयों में नहीं डालते, कईयों में तो हमने बिना थंबनेल के भी ट्राई करके देखा कि बिना थंबनेल के क्या फ़र्क पड़ता है। ये जो हिट एंड ट्राई कर पा रहा हूँ ना मैं, ये चीज़ पैसे नहीं लग रहे हैं इस चीज़ के यार। तो ये तो हिट एंड ट्राई करना एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। अब एड्स के अंदर हिट एंड ट्राई करना पड़ता है, उसमें पैसे लगते हैं, और वो मैं क्लाइंट से पैसे लेता हूँ, अपने थोड़ा ना पैसे लगा रहा हूँ कि मैं कैसे करूँगा। हिट एंड ट्राई अगर क्लाइंट के लिए एक एड कैंपेन को ऑप्टिमाइज करने के लिए स्टार्टिंग में टेस्टिंग करनी पड़ रही है तो क्लाइंट पैसे दे रहा है ना, मैं थोड़ा ना दे रहा हूँ। और अगर आपका खुद का business है, अपने लिए ऐड चलानी है तो हिट एंड ट्राई करना पड़ेगा, उससे आपके पैसे बच जाएगी। सिंपल सी बात यह है। एक टाइम पे आपको शायद थोड़ा सा पैसा खर्च करना पड़ेगा, लॉस में ऑपरेट होगे, पर आप अपनी ऑडियंस को बेहतर तरीके से समझ पाओगे और उसके बाद आराम से टारगेट कर पाओगे।